हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इसे हम अपनी नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। बिंग जो यू हैंग की लाइंस रिपीट करने के बाद काफी खुश होती है और लुयान बिंग के पास आते हुए कहने लगता है कि यू हैंग और शाओती दोनों ही कपल बन चुके हैं और जो हम उनके सामने कपल बने हुए थे, क्या हम अब कपल रहेंगे या नहीं। बिंग लुयान की ये बात सुनकर कहने लगती है कि तुम क्या अभी से मुझे छोड़ने के लिए तैयार हो? तुम मुझे छोड़ने के बाद न्यू गर्लफ्रेंड्स बना लोगे ना? तो लुयान कहने लगता है कि मैं तुम्हें कितना पागल लगता हूँ, मैं न्यू गर्लफ्रेंड बनाऊंगा, मैं बस तुम पर ही अपनी नजर रखना चाहता हूँ, ना तुमसे हटाना चाहता हूँ। उसको चेयर पर धक्का देने के बाद उसके ऊपर आके कहने लगता है कि बिंग तुम सिर्फ मेरी हो और बिंग के बहुत ज्यादा क्लोज आते हुए उसे किस करने लगता है। बिंग भी अपनी आंखें बंद कर लेती है कि लियोयान उसे किस करने लगा है, पर लियोयान बेचारा कहाँ किस कर सकता था, उसकी चेयर आगे जाई जा रही होती है और लियोयान वहीं का वहीं रह जाता है, यहाँ तक कि अब तो उसकी टांगे भी नीचे लग चुकी थी। ये आवाज सुनकर बिंग आंखें खोल लेती है और कहने लगती है कि चलो तुम खड़े हो जाओ, तुम्हें खड़े होकर बात करनी चाहिए। लियोयान बेचारा शर्मिंदा हो रहा होता है, वहाँ से जाने लगता है, पर बिंग फिर से आकर उसे पकड़कर दीवार के साथ ही लगा लेते हुए कहने लगती है कि लिटिल मॉन्स्टर क्या तुम मुझे लाइक करते हो। लियोयान जब कुछ भी नहीं बोल रहा होता तो बिंग उसके कान के पास जाके कहने लगती है कि मैंने बस तुमसे ये पूछा है कि क्या तुम मुझे लाइक करते हो। लियोयान भी कह देता है कि हाँ मैं तुम्हें लाइक करता हूँ, तुमने जो भी मेरे साथ करना है कर सकती हो, और आंखों पर हाथ रख के लिप्स को किस करने के लिए बना लेता है, पर आगे से बिंग उसके लिप्स पर फिंगर रख के कहने लगती है कि लियोयान क्या तुम मुझे ये बात पहले नहीं बोल सकते थे, तुम कभी तो लड़के बन जाया करो। लियोयान कहने लगता है कि मुझे लगा था कि तुम मेरे बॉस को लाइक करती हो। बिंग कहने लगती है कि प्यार करना और किसी की तारीफ करना ये दोनों डिफरेंट चीजें हैं, मैं चाहे तुम्हारे बॉस की तारीफें करती हूँ पर प्यार तो। ये सुनकर लियोयान खुश हो जाता है और बिंग शाय फील करके उससे साइड पर हट जाती है। लियोयान कहने लगता है कि तुम्हारे कहने का मतलब ये है ना कि तुम भी मुझे लाइक करती हो, तो इसका मतलब हम दोनों फिर से कपल की तरह रह सकते हैं। बिंग आगे से हाँ कहती है और लियोयान जल्दी से बिंग को उठाकर घुमाने लगता है। अभी घुमा ही रहा होता है इतने में उनकी टीम के टू प्लेयर्स आ जाते हैं लियोयान से मिलने के लिए। वो आते साथ इन दोनों को इस तरह देखकर अपनी आंखों के ऊपर हाथ रख लेते हैं। लियोयान जब उन्हें देखता है तो बिंग को नीचे की तरफ छोड़ देता है और बिंग भी चुप करके नीचे बैठी होती है तो वो भी अपनी आंखों से हाथ हटाकर देखने लगते हैं कि क्या ये सही हो गए हैं। फिर उन्हें ऐसे देखकर तो वो इधर उधर देखने लगते हैं कि जैसे हमने कुछ भी नहीं देखा। और फिर लियोयान अपनी जगह पर जाके बैठ जाता है और बिंग उसके पीछे खड़ी होती है। वो लियोयान को आकर बातें बताने लगते हैं कि वो जो हमारे ओपोनेंट टीम के हैं ना विजहान, वो कह रहा है कि हम उसके साथ एक मैच लगाएं। लियोयान कहने लगता है कि वो तो हमारे मुकाबले का बिल्कुल भी नहीं है, देखना वो हार जाएगा। इस तरह और भी बातें कर रहा होता है तो विजहान बाहर से गुजरता हुआ उनकी बातों को सुन लेता है और अंदर आकर कहता है कि अच्छा मुझे तो लगा था कि ये बात विजलू कर रहा होगा, पर ये तो लियोयान निकला। लियोयान तो उसकी बातों को इग्नोर करते हुए वहाँ से जाने लगता है, पर वो लियोयान को कहने लगता है कि तुम तो मुझे लगता है मुझसे डर गए हो, और उसे बातें सुनाते हुए मारने भी लगता है। ये देखकर तो बिंग को गुस्सा आ जाता है कि उसने लियोयान को हाथ भी कैसे लगाया, वो तो विजहान के बालों से ही उसे पकड़ लेते और उसे मारने लगती है। ये देखकर लियोयान कहने लगता है कि मेरी लड़की तो कमाल है, ये तो किसी को भी नहीं छोड़ती। वो बेचारा जो बिंग के हाथ लगा होता है और कह रहा होता है कि प्लीज कोई मुझे बचाओ, कोई बचाओ, इसको ले जाओ यहाँ से। लियोयान जब ये बात सुनता है तो बिंग को उठाकर वहाँ से ले जाता है और शादी यूहैंग दिखाए जाते हैं जो दोनों कार में बैठ के घर की तरफ जा रहे होते हैं। यूहैंग का आहिस्ता आहिस्ता है शादी की तरफ आ रहा होता है। शादी के हाथ के ऊपर जब उसका हाथ आता है तो शादी भी उसके हाथ को पकड़ लेती है और खुश हो रही होती है। फिर कहने लगती है कि यहाँ का वेदर कितना अच्छा है। यूहैंग भी कहते हैं कि हाँ कितना अच्छा वेदर है। और फिर रात में मुरान दिखाया जाता है जो घर की तरफ वापस आ रहा होता है सैड हुआ। आगे से जैसे ही शादी को देखता है कि वो तो उसके वेट में खड़ी हुई है तो जल्दी से शादी के पास आता है। शादी उसे ऐसे देख के कहती है कि क्या तुमने ड्रिंक की हुई है? मुरान कहने लगता है कि ड्रिंक तो की है पर थोड़ी सी की है, इससे मैं अपने आप को ठीक फील कर रहा हूँ और सोने के बाद तो उससे भी ज्यादा सही फील करूंगा। तो शादी कहने लगती है कि सॉरी मैं तुम्हारी कॉन्फ्रेंस को छोड़कर यूहैंग के पास आ गई। मुरान कहता है कि क्या तुम ये कहने के लिए नीचे खड़ी हुई थी? शादी कहती है कि हाँ। तो मुरान कहने लगता है कि क्या तुम सच में यूहैंग को लाइक करती हो? तो शादी कहती है कि हाँ मैं सच में उसको लाइक करती हूँ। तो मुरान कहता है कि चलो ठीक है तुम घर जाओ, मुझे अभी एक डेट पर जाना है। शादी कहने लगती है कि तुम झूठ बोल रहे हो, इस टाइम तुम्हारी कौन सी डेट हो सकती है? पर इतने में पीछे से टियन आ जाती है। टियन को देखकर शादी कहती है कि हाँ हो सकती है तुम्हारी डेट, चलो ठीक है मैं चलती हूँ, तुम दोनों को मैं डिस्टर्ब कर रही होंगी। ये कहकर वहाँ से जाने लगती है तो पीछे की तरफ दोबारा मुड़कर देखने लगती है तो ये देखकर टियन जल्दी से मुरान को हक कर लेती है। मुरान टियन को पीछे करने लगता है पर टियन कहती है कि मुरान मुझे पीछे मत करना, अभी तक तुम्हें शादी पीछे से देख रही है। फिर शादी उन दोनों को ऐसे देखकर खुश होकर वहाँ से चली जाती है। टियन शादी के जाने के बाद मुरान से कहने लगती है कि अगर तुम रोना चाहते हो ना तो तुम रो सकते हो, तुम्हारा दिल हल्का हो जाएगा। तो मुरान तो सच में टियन को और अच्छे से गले लगाकर रोने लगता है। और नेक्स्ट शादी दिखाई जाती है जिसने मैन का एक न्यू डिजाइन हामफू का बनाया होता है और उसके बारे में सोची होती है कि मैं इसका क्या नेम रखूं। फिर उसको एक नेम याद आता है कि स्टार। इसको याद आता है कि मैंने पिछले वाली का नेम इटर्नल रखा था तो इसका नेम इटर्नल स्टार रख देती हूँ। इतने में वहाँ पर यूहैंग आता है तो शादी जल्दी से अपनी ड्राइंग को छुपा लेती है। यूहैंग आकर उसको एक पेज देता है जिस पर उसने रिलेशनशिप के बारे में लिखा होता है कि मुझे किस तरह का रहना चाहिए रिलेशन के मामले में। तो शादी भी उसके पॉइंट्स को पढ़ने लगती है। पहले में लिखा होता है कि जैसा मैं हूँ मुझे वैसा रहना चाहिए, या दूसरे में लिखा होता है कि मुझे थोड़ा फ्रेंड बनकर रहना चाहिए। इस तरह बाकी सब भी पॉइंट्स होते हैं कि मुझे फनी रहना चाहिए। शादी उससे पूछने लगती है कि तुम्हें कौन सा वाला पॉइंट ज्यादा पसंद है। यूहैंग कहता है कि तुम जैसा कहोगे मैं वैसा बन जाऊंगा। और शादी ये मेरा फर्स्ट रिलेशन है, मुझे नहीं पता रिलेशन में कैसे रहते हैं। शादी कहने लगती है कि मेरा भी फर्स्ट ही है, पर तुम जैसे हो मुझे वैसे ही अच्छे लगते हो। ये सुनकर तो यूहैंग खुश हो जाता है और अपना हैंड आगे करते हुए कहने लगता है कि मैं हम दोनों के फ्यूचर के बारे में इकट्ठे सोचूंगा। शादी भी उसके हैंड पर अपना हैंड रख देती है और दोनों एक दूसरे को देखकर काफी खुश हो रहे होते हैं। और फिर हमें शादी एक रेस्टोरेंट में बैठी दिखाई जाती है जहाँ पर वो तीनों बैठकर अपने क्लाइंट का वेट कर रहे होते हैं। वो सभी काफी नर्वस होते हैं कि पता नहीं वो किस तरह का काम कहेंगे, पर वो क्लाइंट कोई और नहीं बल्कि मिस्टर डिंगबिंग ही होते हैं। उन्हें देखकर शादी पहले हेलो हाय कहती है और बिंग कहने लगती है कि अब ये मत कहना कि आपने ही वो ऑर्डर प्लेस किया था? तो डिंग कहने लगते हैं कि हाँ जी वो मैंने ही किया था। और फिर वो लोग शादी के सामने वाले सोफा पे बैठ जाते हैं। तो शादी बताने लगते हैं कि ये मेरा टेलर है और बिंग जो मेरे ऑर्डर वगैरह लेती है। और फिर डिंग कहने लगता है कि चलें फिर अपने काम के बारे में बताएं। शादी कहने लगती है कि आपने जिस तरह का काम मांगा था ना, मैं उसका एक पीस बना कर भी लाई हूँ। मिस पाई कहने लगती है कि क्या सच में आप बना कर लाई हैं? तो यांग उन्हें ड्रेस निकाल कर दिखाने लगता है और डिंग तो उसे देखते साथ ही पहचान लेता है कि ये मिस जियांग का काम है। तो कहने लगते हैं कि क्या तुम मिस जियांग के पास गई थी? तो शादी कहती कि जी। तो वो कहते हैं कि वो ही इतनी प्यारी एम्ब्रॉयडरी कर सकती हैं। तो शादी कहती कि उन्होंने मुझे अलाउ किया है अपनी एम्ब्रॉयडरी को यूज करने का, तो इसलिए मैं यूज कर रही हूँ। तो मिस्टर डिंग को शादी का वो ड्रेस काफी अच्छा लगता है, इसलिए वो यहीं पर बैठे सोच रहता है कि मैंने इसको अपने एग्जीबिशन में लगाना है। ये बात मिस पाई को बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। फिर मिस्टर डिंग कहते हैं कि मिस पाई आपको क्या इसका काम पसंद आया है? मिस पाई भी कह देती है कि हाँ मुझे अच्छा लगा है। तो मिस्टर डिंग बताने लगते हैं कि मिस पाई किसी किसी के काम को ही पसंद करती हैं। शादी ये सुनकर उन्हें thanks करने लगती है और मिस पाई बताने लगती है कि अब तुम पर है हमारी एग्जीबिशन, तुमने जिस तरह भी उसको मैनेज करना है ये सब तुम पर है। तो शादी कहने लगती है कि आपको मुझ पर यकीन रखना होगा, मैं अपनी फुल मेहनत करूंगी उसे अच्छा बनाने के लिए। फिर शादी जब अपना काम कर रही होती है तो बिंग शादी के पास आकर कहने लगती है कि मिसेस लू बार बार ये कह रही होती है। शादी से रोकने लगती है, कहने लगती है कि तुम्हें ये सब मुझे यहाँ पर नहीं कहना चाहिए। फिर बिंग पूछने लगती है कि क्या तुम दोनों के दरमियान कुछ स्पेशल हुआ, लाइक तुम दोनों के दरमियान कोई किस हुई? शादी से कहने लगती है कि नहीं, हमारे दरमियान कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि हमारी लाइफ ऐसे ही नॉर्मल जा रही है जैसे पहले जा रही थी। यहाँ तक कि मैं जब सुबह में उठी हूँ तो यूहैंग ने तो मेरा यहाँ आने में वेट भी नहीं किया, वो खुद अकेला ही सुबह में आ गया। तो बिंग कहने लगती है कि वो थोड़ा शाय फील कर रहा होगा। तो बिंग कहने लगती है कि अगर मैं तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड हूँ ना तो मैं मेरे बताए हुए तरीके पे चलना होगा और वही सब जाकर यूहैंग के साथ करना है। शादी भी मान जाती है और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी खत्म हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।